Hello everyone, welcome to Gchem Classes. आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल में Gchem Classes में। आप देखने से पहले इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको हर दिन एक Coordination Chemistry का डोज मिलते रहे, जो कि आपको हेल्प करे आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए, करेक्ट। और बच, बाकी बच्चों के लिए जो पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि मैंने ऑलरेडी बैच लॉन्च कर दिया है IIT JAM के लिए। आ, कुछ दिन में CUET का भी बैच लॉन्च होने जा रहा है आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए, करेक्ट। सो आप जो है उस बैच में जाके ज्वाइन कीजिए, प्राइस एकदम मिनिमम है, अभी आपका ऑफर चल रहा है। आप जाके मेरे ऐप में चेक कीजिए, Gchem Classes app में जाके चेक कीजिए, कुछ ऑफर रनिंग्स हो रहे हैं, प्राइस बहुत ही कम है। And for, and for my English medium student, please don't think that we have left you in middle of the road. It is not like that. We have also, like, we have something for you also. See, with the minimum price we have launched uh, IIT JAM 2024 course, right? So go there and join it. It is it is very minimal amount. You can directly join there and you can start your um, uh, preparation. You can boost your preparation. Uh, uh, like you have already seen how the revision series help you out, right? You have already seen the man. I, as I promised that 30 to 35 question it will come from those concepts, like those uh, 20 or 22 videos are there, from there it will come, and and, and it has came. Okay, so now because all the student got benefited, so i'm i'm just uh, uh, sharing you those batches. You just go and download this Gchem Classes app and enroll for the batch, and it is very minimum amount. You won't find anywhere else this uh, price match. If if it is there anywhere with this price match, uh, I'll give you in free. Okay, that much challenge I am giving you, correct? So don't delay, go there, subscribe it, start your preparation. Okay, the early you will start, the early you will finish, you will get more revision time, correct? So now अभी लेट नहीं करते हुए हम लोग Coordination Chemistry का नोमेनक्लेचर कंप्लीट हो चुका है। हमारे पिछले क्लास में हमने नोमेनक्लेचर कंप्लीट किया है, करेक्ट। आई होप आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है अभी नोमेनक्लेचर में, आप नोमेनक्लेचर अच्छे से कर पा रहे होंगे। अगर कोई भी नोमेनक्लेचर में प्रॉब्लम हो रही है तो आप मेरे ऐप में जा करके चैट बॉक्स करके सेक्शन है, उस सेक्शन में जा करके जो है आप हमको आ, उसका स्क्रीनशॉट लेके भेज दीजिए, या जो भी क्वेश्चन आपके दिमाग में है वो आप जो है मुझे वहाँ भेज सकते हैं। वो देखने के बाद अगर मुझे लगे, अब मैं वहीं आपको रिप्लाई कर दूंगा। अगर मुझे लगेगा कि नहीं आ, इसको सिलाइन की ज़रूरत है, है ना, मतलब कि आ, इसको वीडियो लेक्चर की ही ज़रूरत है, तो मैं वीडियो लेक्चर बना के वापस से यूट्यूब में पोस्ट कर दूंगा, जो कि आप इजीली देख सकते हैं। और ये सारे जो क्लास आप यहाँ देख रहे हैं, एक जगह अगर आपको देखना है तो आप ऐप में भी जा सकते हैं, वहाँ फ्री मटेरियल सेक्शन है, स्टडी मटेरियल सेक्शन है, वहाँ भी जा करके आप जो है ये सारे वीडियोस एक फोल्डर में आराम से देख सकते हैं। और जो भी PYQs है वो भी अपलोड होने जा रहा है वहाँ पे, आपका वीडियो सॉल्यूशन, PYQs का वीडियो सॉल्यूशन अपलोड होने जा रहा है वहाँ पे, वहाँ भी आप देख सकते हैं। चलिए तो आज आइसोमेरिज्म देखते हैं।
ओके, सो आज आइसोमेरिज्म में हम डील करने जा रहे हैं आपका, अ, इस, अ, आइसोमेरिज्म दो पार्ट है, स्ट्रक्चरल एंड ज्योमेट्रिकल। सो हम लोग जो डील करने वाले हैं आज स्ट्रक्चरल पार्ट को कंप्लीट करेंगे। आइसोमेरिज्म दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक है आपका Structural isomerism और दूसरा है आपका स्टीरियो आइसोमेरिज्म, है ना। ये दो पार्ट में डिवाइडेड है। स्टीरियो आइसोमेरिज्म में क्या क्या है आपका, एक है ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म और दूसरा है, ये सबसे फेवरेट है आपके एग्जामिनेशन के लिए, है ना, जैम एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो ये सबसे फेवरेबल है। अगर आप GATE के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और CSIR के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो ये ऑप्टिकल सबसे ज़्यादा फेवरेबल है उसके लिए, है ना, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, है ना। तो इस तरह से उन लोगों ने डिवाइड करके रखा है। अब देखिए structural part, structural part generally आप देखेंगे जैम के लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल है, है ना। और कुछ है जैसे कि आपका लिंकेज है, लिंकेज को वो सिम्बायोसिस से रिलेट करते हैं ना, तो वो आपका CSIR और GATE के लिए ज़्यादा फेवरेबल है। तो सबसे पहले जो है हम लोग इसमें Structural isomerism में जो है Ionization isomerism, okay, ionization isomerism के बाद जो है हमारा, अ, सॉल्वेट आइसोमेरिज्म, और इंतजार कीजिए सरप्राइज का, सॉल्वेट आइसोमेरिज्म में एक और नए तरीके का आइसोमेरिज्म मैं दूंगा। जैसे कि मैंने बताया था कि मेरे वीडियो लेक्चर में एक पर्टिकुलर नया चीज रहेगा जो आपको सोचने के लिए मजबूर करेगा कि ये एग्जिस्ट करता है या नहीं करता है, बट बिलीव मी वो एग्जिस्ट करता है और वो हो सकता है आपके अपकमिंग एग्जाम में उस पॉइंट को टारगेट करे, क्योंकि एग्जामिनेशन जो कंडक्ट कराती है वो भी सोचती है कि कुछ नया क्वेश्चन मिल जाए तो मजा आ जाएगा, है ना। भले बच्चे आप बहुत तरह के बुक्स को देखते हैं कि नहीं, है ना, ये आपको मिलेगा इसमें सॉल्वेट आइसोमेरिज्म में, ठीक है। तो एग्जाम्पल हम लेके आए हैं। देन Linkage Isomerism, ठीक है। उसके बाद हम लोग डील करेंगे Coordination Isomerism, ओके। उसके बाद डील करेंगे Coordination Isomerism, फिर डील करेंगे हम लोग Ligand Isomerism, okay, ligand isomerism. ये जनरली ढका हुआ रहता है, Ligand Isomerism हर जगह आपको देखने को नहीं मिलता है, लेकिन ये एग्जिस्ट करता है, ठीक है। एक और दो एग्जाम्पल से ज़्यादा नहीं है उसमें, लेकिन ये एग्जिस्ट करता है, ठीक है। उसके बाद जो है आपका पॉलीमराइजेशन आइसोमेरिज्म, ठीक है। अब जैसे मान लेते हैं कि ये सब मान लीजिए एक ऑप्शन है और आपसे एक स्टेटमेंट क्वेश्चन पूछा है कि इनमें से बताइए कि कौन आपका ट्रू आइसोमर नहीं है, करेक्ट। आपको अगर क्वेश्चन दिया इनमें से कौन जो है ट्रू आइसोमर नहीं है, बताइए इनमें से कौन ट्रू आइसोमर नहीं है, है ना। इतने सारे जो दिया हुआ है इनमें से जो ट्रू आइसोमर नहीं है, आइसोमर का डेफिनेशन हमें पता है, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, बस उसका स्ट्रक्चरल जो पार्ट है वो अलग-अलग हो सकता है, है ना। स्ट्रक्चरल पार्ट जो है वो अलग-अलग हो सकता है। SP structural part, MF molecular formula, molecular formula same होना चाहिए लेकिन स्ट्रक्चरल पार्ट डिफरेंट होना चाहिए। तो हम लोग तो यही पढ़ते आ रहे थे। अब इनमें से बताइए कि कौन ट्रू आइसोमर नहीं है। अगर आज तक नहीं आया है तो अपकमिंग एग्जाम में मान के चलिए आएगा। और ये इस तरह का क्वेश्चन आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते कि जैम में पूछेगा कि गेट में पूछेगा कि CSIR में पूछेगा, क्योंकि ये नया तरह का क्वेश्चन जो बनता है ना वो तीनों के लिए ही अच्छा होता है। वो CSIR में भी पूछ सकता है पार्ट बी में, है ना, गेट में भी पूछ सकता है एक नंबर के लिए, और आपके जैम में भी पूछ सकता है दो नंबर के लिए, है ना, कि इनमें से कौन ट्रू आइसोमर नहीं है। ठीक है, इस तरह का क्वेश्चन एमएसक्यू के लिए ज़्यादा बनता है, है ना, इनमें से कौन कौन आइसोमर है, उसमें वो एक दे देगा ऑड आउट करके, और फिर आप सोचेंगे कि चारों, हम तो सबके सब नाम दिया हुआ है, सब तो आइसोमर है, तो अब आप बताइए कि कौन सा ट्रू आइसोमर नहीं है, है ना। और ये हम आपको लास्ट में बताएंगे, इस क्लास के एंड में बताएंगे, है ना, तब तक आप ढूंढते रहिए, करेक्ट। चलिए तो शुरू करते हैं वन बाय वन। आज हम लोग जो है ये स्ट्रक्चरल आइसोमर को देखेंगे, स्टीरियो आइसोमर को कल देखेंगे क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ हम लोग देखेंगे। आज के क्लास में जो है हम आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी देने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए वन बाय वन शुरू करते हैं, ठीक है। आज का क्लास को आप मान के चल सकते हैं कि ये एक तरह का फुल लेक्चर है, जो कि बैच में जिस तरह से क्लास लिया जाता है, मेरे, अ, Gchem Classes बैच में मैं जिस तरह से क्लास लेता हूँ उसी तरह का ये एकदम फुल क्लास है, है ना। इसके पहले जो दो क्लास था वो हमने आपको ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्सेप्ट बताया था, मिनिमम एग्जांपल्स बताया था और कहा था कि एक सेपरेट वीडियो रहेगा एग्जांपल्स के लिए, है ना। तो वो है, वो हमारे, अ, बैच में है, है ना। तो इसीलिए जो है हम आपको जो आज दे रहे हैं, आपको, आपको मज़ा इसलिए आएगा क्योंकि आज बहुत सारा एग्जाम्पल है ना, बस बोर नहीं हो जाइएगा एग्जाम्पल से, क्योंकि एग्जाम्पल्स जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा उतना ही अच्छा आपके लिए। तो आज बहुत सारा एग्जाम्पल मैं लेकर आया हूँ। तो Structural Isomerism में सबसे पहले हम लोग Ionization Isomerism देखेंगे, है ना। तो Ionization Isomerism क्या होता है? Ionization Isomerism में आपका, आ, उ, आ, ऐसे तो आइसोमर में तो सारे मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम रहते हैं, तो उसको रिपीट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। हमें पता है, ये बेसिक नॉलेज है कि आइसोमेरिज्म जो है molecular formula same, structural part is different, so उसको हटा देते हैं। Ionization Isomerism में क्या होता है, उस कॉम्प्लेक्स में आयन एक्सचेंज करेगा, है ना। एक आयन बाहर, मतलब नेगेटिव आयन जो है वो बाहर निकलेगा, दूसरा नेगेटिव आयन अंदर जाएगा। इन इट मीन्स हम लोग कह सकते हैं कि जो नेगेटिव लिगेंड है वो नेगेटिव लिगेंड एक बाहर आएगा, दूसरा नेगेटिव लिगेंड अंदर जाएगा, है ना। तो यहाँ आयन का एक्सचेंज हो रहा है ना, क्या हो रहा है, आयन का एक्सचेंज हो रहा है। कोऑर्डिनेशन स्फेयर और आपका जो है आयन स्फेयर, है ना, दोनों में क्या चेंज हो रहा है, आयन का, आयनिक, है ना, न्यूट नेगेटिव लिगेंड का एक्सचेंज हो रहा है, जिसको Ionization Isomerism. विथ एग्जांपल हम लोग देखेंगे इसको, ठीक है। एग्जांपल्स का ही जरूरत है ज्यादा से ज्यादा। पहला एग्जांपल जैसे है आपका कोबाल्ट है, फिर है इसमें अमोनिया फाइव टाइम्स और बी आर है, ठीक है, और यहाँ पे सल्फेट लगा हुआ है, करेक्ट। इसको जब हम लोग आ, क्या कहते हैं B A C L two के साथ रिएक्शन कराते हैं, ठीक है, तो क्या बन जाएगा ये कोबाल्ट और N H three five time, N H three five times, और मान लेते हैं यहाँ पर बी आर है, तो ये बन जाएगा आपका टू प्लस और यहाँ पर बन जाएगा आपका बेरियम सल्फेट, है ना। तो बेरियम सल्फेट बन गया, ठीक है, ये आपका बन गया वाइट पीपीटी, है ना। इस कॉम्प्लेक्स का कलर है रेड वायलेट, है ना, रेड वायलेट है, और इसने वाइट पीपीटी दिया, बेरियम सल्फेट के साथ इसने रिएक्शन कर लिया, है ना। उसी तरह से इसी तरह के कॉम्प्लेक्स को अगर हम देखेंगे, इसी का नेक्स्ट जो आइसोमर है, जैसे कोबाल्ट हो गया फाइव, और यहाँ पर हम सल्फेट को डाल देते हैं अंदर में और बी आर को माइनस बाहर कर देते हैं। अब सेम अगर बेरियम क्लोराइड के साथ रिएक्शन करेंगे तो रिएक्शन जाएगा। सपोज अगर हमने बेरियम क्लोराइड के साथ रिएक्शन कराया, रिएक्शन नहीं जाएगी, है ना, क्योंकि यहाँ पर ये बेरियम के साथ क्लोरीन ब्रोमीन का रिएक्शन हमें नहीं देगा, ये सल्फेट यहाँ नहीं है तो इस तरह की रिएक्शन नहीं जाएगी। अब नेक्स्ट जो है इस मॉलिक्यूल को क्या करना है, अगर हमने अगर हमने यहाँ पर A G N O three दिया, सिल्वर नाइट्रेट, अगर हमने सिल्वर नाइट्रेट दिया तो ये क्या बना देगा हमारा N H three five S O four ये प्लस, और यहाँ पर क्या बन जाएगा सिल्वर ब्रोमाइड का पीपीटी बन जाएगा, है ना, ठीक है, सिल्वर ब्रोमाइड का पीपीटी बन जाएगा, प्रेसिपिटेट बन जाएगा, है ना। तो ये ये जो है इसका कलर क्या है, ये आपका रेड कलर का आता है, ठीक है, ये रेड कलर होता है, करेक्ट। और उसी तरह से ये वाला पार्ट जो है आपका, ये आपका A G N O three silver nitrate से ये रिएक्शन नहीं देगा, ये भी सिल्वर नाइट्रेट से रिएक्शन नहीं देगा, ये बेरियम क्लोराइड से दिया और ये सिल्वर नाइट्रेट से दिया। तो ये जो दोनों आपस में एक्सचेंज एक्सचेंज इसमें क्या हुआ है, देखिए ब्रोमीन बाहर निकला है, सल्फेट अंदर गया है ना, यहाँ पर सल्फेट बाहर निकला है, ब्रोमीन अंदर गया है, तो ये आपस में क्या है, Ionization Isomerism है। दोनों का देखिए मॉलिक्यूलर फार्मूला चेंज नहीं होगा, है ना, जितने नंबर ऑफ कोबाल्ट यहाँ है यहाँ भी वही है, अमोनिया भी पाँच है यहाँ भी पाँच है, ब्रोमीन एक है यहाँ भी एक है, यहाँ सल्फेट एक है यहाँ भी सल्फेट एक है, तो यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं हो रहा है, जस्ट आपका जो है नेगेटिव जो लिगेंड है वो एक्सचेंज हो रहा है ना। जैसे मैंने कहा कि एग्जाम्पल्स हम दे देंगे आपको, तो एग्जाम्पल्स हम जस्ट लिखते जा रहे हैं, आप उसको लिखते जाइए। बहुत सारा एग्जाम्पल है, आ, ये सबको नोट डाउन कर लीजिएगा, है ना। जित-, जितना एग्जाम्पल आपके कॉपी में लिखा हुआ रहेगा उतना आपके लिए अच्छा है। एन एच थ्री फोर, और ये देखिए ये ओ एच, अगर एच टू ओ रहता तो वो न्यूट्रल होता है ना, ओ एच है तो ये हाइड्रोक्सो, हाइड्रोक्सो लिगेंड है ना, हाइड्रोक्सो लिखते हैं इसको, है ना। और अगर ओ एच टू रहेगा तो उसको एक्वा लिखते हैं, तो वो न्यूट्रल हो जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा वो सब में ये टू टाइम्स, ठीक है। और एस ओ फोर, इसका जो लिगेंड है, आ, इसका जो आइसोमर है वो इस तरह से है, platinum N H three four times, और ये क्या करेगा एस ओ फोर अंदर आ जाएगा, और, और जो है आपका ओ एच, हाँ ओ एच टू जो है वो बाहर चला जाएगा, ठीक है। फिर आपका जो है एक और आ जाएगा, हम्म, हाँ एक और आ जाएगा, इसमें एक एस ओ फोर बाहर, एक, एक ओ एच टू बाहर नहीं जाएगा, इसका ज्योमेट्री चेंज हो जाएगा, नहीं तो ये हो जाएगा ओ एच और एस ओ फोर, ठीक है, और यहाँ पर ओ एच बाहर आ जाएगा एक, ठीक है, एक आएगा यहाँ पर। दूसरा फिर नेक्स्ट एग्जाम्पल जो है आपका cobalt N H three four times N O two and then C L, ठीक है, और ये क्लोराइड के साथ रहेगा। इसका नेक्स्ट, अ, जो पॉ-, जो इसका आइसोमर रहेगा वो क्या रहेगा आपका, हमेशा ध्यान रखिएगा कि यहाँ से अमोनिया को आप बाहर तो निकाल सकते हैं लेकिन नहीं निकालना है ना, अगर निकाल देंगे तो फिर वो Ionization Isomerism में नहीं आएगा। तो जहाँ पर जो पूछा गया है वहाँ पर वो आंसर देना है ना। जहाँ Ionization Isomerism है तो ऐसा कुछ कीजिए जहाँ पर सिर्फ आयन एक्सचेंज हुआ है ना, अगर आयन एक्सचेंज हो रहा है तो ही Ionization Isomerism है। और बार बार इस चीज़ को प्रैक्टिस करते रहिए तो आपको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी ये सब, है ना। और इतने एग्जाम्पल को देख लीजिएगा तो आपको वैसे भी याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये एन एच थ्री ये तो कांस्टेंट ही रहेगा क्योंकि ये न्यूट्रल है, ये ना बाहर जाएगा ना अंदर, जहां पर पड़ा हुआ है वहीं पे पड़ा हुआ रहेगा, है ना, एन एच फोर। और ये सी एल टू हो गया, यहाँ पे बाहर कौन निकला तो एन ओ टू बाहर निकला क्योंकि एन ओ टू में एक माइनस रहता है, है ना, तो वो हो गया। अब नेक्स्ट जो है हमारा डी, ओके, एन एच थ्री, कहाँ कहाँ से कलेक्ट किया है मैंने एग्जाम्पल्स, और सिर्फ इसके लिए नहीं, जो भी मेरा, अ, लेक्चर्स आने आएगा सब लेक्चर में आप देखेंगे आपको जो है एक, अ, ये चीज़ मिलते रहेगा, है ना, अ, एग्जाम्पल्स बहुत सारा भरा हुआ मिलेगा, है ना, अ, ठीक है। और उसके बाद इसका जो आइसोमर होगा वो क्या होगा आपका, cobalt N H three, okay, five times S O four और एन थ्री बाहर, ठीक है। और भी एग्जाम्पल्स है, ऊपर वाला पार्ट को मिटा देता हूँ मैं, भर देता हूँ। मैं चाहता हूँ आज के क्लास में आपको जिस तरह मैं ऐप में क्लास लेता हूँ बिल्कुल उसी तरह से आपको लूँ, है ना, ताकि आपको भी पता चले कि ऐप में जाना है या नहीं जाना है, है ना।
यहाँ जाइए, क्योंकि हम चाहते हैं, हमने जैसे कि शुरू में प्रॉमिस किया था कि ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल मैं दूंगा, क्योंकि अगर एग्जाम्पल दूंगा तो ही आप क्लियर हो पाएंगे, और अगर एग्जाम्पल्स को एक बार देख लेंगे तो एग्जाम में जा करके वो आपके लिए ज़्यादा आसानी हो जाएगा कि अरे ये तो मेरा देखा हुआ है, ये तो मेरे क्लास में देखा हुआ है, ये तो आ, हम IIT JAM या GATE का या CSIR का एग्जाम नहीं लिख रहे हैं, ये तो सर ने जो अपना टेस्ट पेपर बनाया है उसका आंसर दे रहे हैं ना, तो वो चीज़ आपको व्यू होगा, ठीक है। मुझे लग रहा है थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है, लेकिन चलता है ना, इतना होना चाहिए, क्योंकि हम आपको, आप देखिएगा कोई भी एग्जाम में अपने से कोई क्वेश्चन नहीं बनाता है ना, क्योंकि अगर अपने से बनाएगा बच्चा, अगर चैलेंज करेगा तो उसके पास एक्सप्लेनेशन नहीं रहेगा, करेक्ट। इसलिए वो लोग कोई ना कोई एक रेफरेंस बुक से ही क्वेश्चन उठाता है, और ज़्यादातर ट्राई करता है वो लोग कोई लेटेस्ट एडिशन का जो बुक होता है वहाँ से क्वेश्चन को उठा करके और आपके सामने रखता है ना। बट हाँ, ऐसा नहीं है कि वो कॉन्सेप्ट से नहीं बनेगा, अगर आपके पास कॉन्सेप्ट है तो कितना कैसा भी एग्जाम्पल रहे वो आप सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन उन लोगों का भी अपना एक है, अपना पक्ष को बचाव रखने के लिए वो लोग क्या करते हैं, कोई ना कोई एक रेफरेंस बुक से ही क्वेश्चन उठा के देते हैं, ताकि अगर कल दिन कोई स्टूडेंट कोई कंप्लेन किया या केस फाइल किया तो वो दिखा सकते हैं कि इस बुक से हमने उठाया है, ठीक है। अगर कोई मॉडिफिकेशन जरूरत होगा उस क्वेश्चन का तो वो सीधे कह देंगे कि आप उस बुक के रिस्पेक्ट में हम लोग मॉडिफिकेशन रेज करेंगे, है ना। जब वो बुक में मॉडिफाई हो जाएगा आपका क्वेश्चन भी मॉडिफिकेशन हो जाएगा, ठीक है। इसमें जो है आपका प्लेटिनम है ना, ये सब लिख के रख लीजिए, आपको एक जगह में इतना एग्जाम्पल कहीं नहीं मिलेगा, हम आपको कह रहे हैं, सो उसको मानिए, है ना, अदरवाइज ढूंढते रहिए आपको नहीं मिलेगा, है ना। यहाँ पर देखिए क्लोरीन और ब्रोमीन का एक्सचेंज हुआ है, है ना। उसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल जो है आप लिखिए, आ, ये है, फिर ई एन, ई एन तो आपको पता है इथिलीन डायमीन है, ठीक है। और मुझे ये जो लास्ट एग्जाम हुआ आपका IIT JAM में, वहाँ मुझे ये समझ में आया कि कुछ बच्चे सिर्फ इसको नहीं जानते हैं कि क्या है, जिसके कारण बेचारे का दो क्वेश्चन छूट गया है ना। ये क्या है ये नहीं पता है, उसके कारण दो क्वेश्चन छूट गया। तो आप मेरा पहला क्लास का, जैसे मैंने बोला था कि बहुत सारा एग्जाम्पल है, और वो वो मैंने आपके एग्जाम के जस्ट एग्जाम के पहले फ्राइडे संडे को एग्जाम हुआ, मैंने वो फ्राइडे को बनाया था, और उस लेक्चर में जो है ये सारे चीज़ इंक्लूड है, लेकिन यूट्यूब में नहीं है वो वो जो डिटेल्ड एग्जाम्पल्स वाला जो है, जिसमें जितने तरह के लिगैंड मौजूद है, जितने तरह के लिगैंड मौजूद है, चाहे वो नए लिगैंड हो या पुराने लिगैंड हो, सबके सब लिगैंड जो है आपका लिस्ट किया हुआ है मेरे पास। ऐसे छोटे फॉर्म में भी लिखा हुआ है, एक्सपेंडेड फॉर्म में भी लिखा हुआ है। ये जैसे कि आपका ये है, है ना, ये, ये और ये, ये लिगैंड होता है। इसका मतलब एक कंट्रीब्यूट करता है सिर्फ सिंगल इलेक्ट्रॉन, और दूसरा जो है लोन पेयर से है, बाइडेंटेड, लेकिन एक लोन पेयर से और दूसरा नेगेटिव चार्ज से डोनेट करता है। तो ये सब भी आपको जानना जरूरी होगा कि इसका जो डेंटिसिटी ये बाइडेंटेड है, और आप सोचते हैं कि ये जो है आपका आ, ये करेगा, क्या कहते हैं, आ, दो माइनस देगा तो फिर आप गलत हो जाते हैं ना। तो कभी-कभी क्या होता है, आपको सारे कॉन्सेप्ट पता है, कैसे काम करना है, कैसे वर्क करना है, सब पता है, बट आ, आ, कोई एक पार्ट का नॉलेज कम होने के कारण आप उसको इजीली सॉल्व नहीं कर पाते हैं ना। तो वो चीज़ यहाँ नहीं मिलेगा, वो आपको क्लियर सारे एग्जाम्पल, इसीलिए बोल रहे हैं कि जितना एग्जाम्पल मिल रहा है उसको लिखते जाइए, नोट डाउन करते जाइए अपने कॉपी में, है ना, वो बहुत हेल्पफुल होता है आपके लिए। एन ओ टू, भले क्लास कितना लंबा होना होने, होने दीजिए, उससे क्या फ़र्क पड़ता है, फाइनली आपको फ़ायदा पहुंच रहा है कि नहीं वो देखना है हमें, है ना। तो कोबाल्ट, फिर ई एन टू, ये तो न्यूट्रल है, ये बाहर निकलेगा नहीं। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा एन ओ टू रहेगा ही, अब यहाँ पे होगा हमारा क्लोरीन बाहर निकल जाएगा, तो एस सी एन अंदर आ जाएगा और ये क्लोरीन बाहर निकल गया, है ना। ये बाद में फिर आपका लिंकेज टाइप का भी बना सकता है, है ना, ठीक है। उसके बाद फिर नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारे पास आ, cobalt C L two N H three four times N O two, है ना। ये हो गया आपका cobalt C L two, C L two नहीं होगा, सी एल होगा, क्योंकि एन ओ टू को अंदर ला रहे हैं। और फिर हमारा जो अमोनिया है वो फोर टाइम्स रहेगा। अब ये अंदर आया तो क्लोराइड बाहर निकलेगा, ठीक है। ये वाला इसमें एक और बन सकता है, क्या बन सकता है देखिए, इसको ऐसे अगर कीजिएगा तो ये कोबाल्ट को अंदर रखिए, ई एन तो बाहर निकलेगा नहीं, न्यूट्रल है। अब क्या हो सकता है इसमें, जो आपका नाइट्रो है वो आपका एक मतलब क्लोरीन और इसके साथ एक्सचेंज हुआ। अब इस, इसकी इस बार क्या कीजिएगा आप, इस बार ये क्लोरो को रहने देते हैं और एस सी एन को अंदर लेकर के आए और जो है नाइट्रो को बाहर निकाल दिए, ये भी तो हो सकता है ना। यहाँ पर क्या किया हमने, इसमें और इसमें हमने इसको अंदर किया और क्लोरो को बाहर निकाला। अब नेक्स्ट वाले में क्या करेंगे, ये भी तो हमारा नेगेटिव है तो ये भी तो एक्सचेंज हो सकता है, तो नाइट्रो को बाहर कर दिए, एस सी एन को अंदर कर दिए। तो ये भी पूछ सकता है इस पार्टिकुलर मॉलिक्यूल में कितने आयनाइजेशन आइसोमर पॉसिबल हो सकता है, ये जो Ionization Isomerism दिखा रहा है इसमें कितने आइसोमर्स पॉसिबल है, तो एक दो तीन। तो क्वेश्चन का तरीका क्या है वो आपको नहीं पता चल पाता है अभी से, लेकिन प्रैक्टिस करते रहिए, जितना तरीका आपको मतलब जैसे भी प्रैक्टिस करना है आप कर सकते हैं। तो इतने सारे एग्जाम्पल्स हमने आपको दिया, तो ये एक दो तीन चार पाँच छः और सात, सात टोटल एग्जाम्पल आपको दिया गया है, ठीक है। तो अब Ionization Isomerism से आगे बढ़ते हैं हम लोग और फिर हम लोग सॉल्वेट आइसोमेरिज्म को देखते हैं ना। तो आई होप आपने ये लिख लिया होगा पूरा, ठीक है, लिख लीजिए, ओके, लिख लिया होगा आपने। तो चलिए सॉल्वेट आइसोमेरिज्म देखते हैं, वहां भी बहुत सारा एग्जाम्पल देखेंगे क्योंकि एग्जाम्पल ही बैकबोन है, कॉन्सेप्ट तो आप पढ़ ही लेते हैं कहीं ना कहीं से, है ना। हमने कॉन्सेप्ट भी बताया और साथ में एग्जाम्पल भी बताया। तो सॉल्वेट isomerism, है ना। सिंपल है। यहाँ पर जो ये है एक, जो यहाँ एक्सचेंज होगा वो क्या होगा आपका, एक नेगेटिव लिगेंड के साथ आपका एक्वा, है ना, वाटर मॉलिक्यूल, मतलब न्यूट्रल लिगेंड एक्सचेंज होने जा रहा है, जिसमें एक सॉल्वेट लिगेंड, है ना, हम लोग न्यूट्रल लिगेंड नहीं बोल सकते यहाँ पे, सॉल्वेट लिगेंड एक्सचेंज होगा आपका इसके साथ, क्या कहते हैं, एक नेगेटिव लिगेंड के साथ, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, हम एग्जाम्पल देखेंगे कैसे होगा, तो एग्जाम्पल वाइज देखते जाएंगे। ये जैसे हो गया आपका एक क्रोमियम है और ये एच टू ओ सिक्स और सी एल थ्री, है ना। इसमें क्या होगा आपका, आप इसमें देखिए जैसे ही यहाँ पर ए जी एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन कराएंगे, है ना, तो ये क्या क्या देगा आपको, क्रोमियम एच टू ओ सिक्स, है ना, और फिर यहाँ पर देगा आपका, यहाँ पर हो जाएगा थ्री प्लस और प्लस ए जी सी एल, है ना, थ्री ए जी सी एल देगा, और ये पी पी टी बनेगा, है ना, प्रेसिपिटेट बन जाएगा। ये डाउन एरो का मतलब वहां पर प्रेसिपिटेट बन गया, तो थ्री ए जी सी एल बन गया। तो टोटल नंबर ऑफ आयन कितना बना, तीन और एक चार, चार आयन इसमें बना, है ना। यहाँ पर आपको किस तरह का क्वेश्चन दे सकता है वो भी देख लीजिए आप। बी में यहाँ पर देखिए हम लिगेंड, मतलब क्या कहते हैं, आइसोमर बना रहे हैं। क्रोमियम का क्या कर सकते हैं, अब अब लीजिए पांच को लीजिए, एक वाटर को बाहर निकाल देंगे, एक नेगेटिव लिगेंड को अंदर कर दिए, एक क्लोरो को अंदर कर दिए और एक नेगेटिव लिगेंड को बाहर कर दिए। कौन सा आपका एच टू, है ना, इसको बाहर कर दिए, ठीक है। तो ऐसे होगा सी एल टू और फिर एच टू ओ, ठीक है। इसको जब फिर ए जी एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन कराएं तो क्या बन जाएगा हमारा, क्रोमियम वाटर फाइव और क्लोरीन। ये क्यों कर रहा हूं अभी आपको समझ में आ जाएगा। ये टू प्लस, ओके, ये साथ में एक्वा रहेगा, एक्वा रहेगा ही रहेगा, और यहाँ पर हो जाएगा आपका टू ए जी सी एल, है ना, प्रेसिपिटेट आउट हो रहा है टू ए जी सी एल। कितने आयन बना, एक और दो, तीन आयन बना, है ना। ये लिखते जाइए, ये, ये जरूरी है। फिर एक और आ जाते हैं, फिर से ये जो है अपना आ, क्या कहते हैं आइसोमेरिज्म करेगा, क्रोमियम, ये सब आइसोमेरिज्म है ना, एक एक करके हटते जा रहा है, एक एक करके अंदर आ रहा है। ये हो जाएगा सी एल और टू एच टू ओ, ठीक है। ये क्या हो जाएगा आपका chromium H two O four times, और यहाँ पर हो जाएगा सी एल टू, और यहाँ पर हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा टू एच टू ओ और प्लस ए जी सी एल। यहाँ कितने नंबर ऑफ आयन हो गया, एक और एक दो, तो टू आयन, ठीक है। अब यहाँ डी में आ जाते हैं, ये फिर से आइसोमेरिज्म करेगा क्रोमियम, जहां तक पॉसिबल है ये आइसोमेरिज्म करते रहेगा, थ्री थ्री सी एल, है ना, और यहाँ पर थ्री एच टू ओ। हो क्या रहा, एक क्लोरीन अंदर आ रहा है, एक एक्वा बाहर जा रहा है, एक क्लोरीन अंदर आ रहा है, एक क्लोरीन अंदर आ रहा है, एक एक्वा बाहर जा रहा है। यहाँ पर दोनों तीनों क्लोरीन अंदर आ गया, तीनों एक्वा बाहर चला गया। अब इसका रिएक्शन जब ए जी एन ओ थ्री से करेंगे तो कुछ नहीं बनेगा, यहाँ पर कोई रिएक्शन नहीं होगा। तो क्या बना, जीरो आयन बना हमारा।
तो ये तो आपका इस कॉम्प्लेक्स के लिए एक दो तीन चार, तो पूछा जाएगा कि इस कॉम्प्लेक्स में आप बताइए, देखिए क्वेश्चन कैसे आएगा, इस कॉम्प्लेक्स में बताइए कि कितने सॉल्वेट आइसोमेरिज्म इसमें बनेगा, है ना, टोटल नंबर ऑफ आइसोमर्स बताइए, सॉल्वेट आइसोमर्स कितने बनेंगे। तो आपको उस समय में क्या करना होगा, इसी तरह से देखना होगा, एक दो तीन चार, मतलब कितने एक्सचेंज पॉसिबल है वो उतने ही तरह के, उतने ही तरह का आइसोमर बनेगा, ठीक है। ये एक तरीका हो गया। दूसरा आपको पूछेगा कि सारे आइसोमर को टोटल मिला के सबको अगर हम हाइड्रोलाइज करें तो फिर आपका टोटल नंबर ऑफ आयंस कितने बनेंगे, कितना, चार तीन सात और दो नौ, टोटल आयंस कितने बनेंगे, नाइन आयंस बनेंगे, है ना। अगर वो पूछेगा कि डिफरेंट तरह के आइसोमर्स जो है आपका उसका कंडक्टिविटी बेसिस पे अरेंज कीजिए, ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि कंडक्टिविटी बेसिस पे अरेंज कीजिए कि कौन ज्यादा कंडक्टिव होगा, है ना, कौन कम कंडक्टिविटी दिखाएगा, कौन ज्यादा कंडक्टिविटी दिखाएगा, कौन कम, कम कंडक्टिविटी दिखाएगा। तो जिसके पास ज्यादा आयन है वो ज्यादा कंडक्टिविटी दिखाएगा। तो कंडक्टिविटी के ये में देखेंगे हम तो ए बी सी, तो कैसे लिखेंगे, कंडक्टिविटी के टर्म में ए ज्यादा देगा, देन बी देगा एंड देन सी देगा और डी तो देगा ही नहीं, है ना। तो ए बी सी ये कंडक्टिविटी का ऑर्डर हो गया, है ना। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है। इसमें और भी एग्जाम्पल्स हैं, इसको हम लिखने लगेंगे। तो ये आपका क्लियर हो गया जो अभी मैंने आपको बताया, है ना। तो चलिए और एग्जाम्पल्स लिखते हैं इसका, सॉल्वेट आइसोमेरिज्म का। डी, डी तक हुआ, मतलब चार हो गया यहाँ पे। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, सारे सॉल्वेट, अभी सॉल्वेट का आइसोमर खत्म नहीं हुआ है ना। एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स आज मैंने बताया कि पूरा बताऊंगा आपको, तो पूरा ही बताऊंगा, है ना। तो ये ई नंबर पे आपका है, अ, ये N H three four times H two O, है ना, सी एल, और ये बी आर टू के साथ एक्सचेंज करेगा तो क्या बनेगा, सी ओ, जो न्यूट्रल है वो नहीं निकलेगा, बाकी आप निकालते जाइए। ये एच टू ओ बाहर निकलेगा, बी आर अंदर जाएगा। तो यहाँ पर आप क्या कर दीजिए, यहाँ पर आप एक, अ, सी एल और एक बी आर को डाल दीजिए और बाहर में एक बी आर रहेगा और आपका डॉट एच टू होगा। तो ये एक आइसोमर हो गया। ये इस तरह के आइसोमर में क्या कर सकते हैं आप, एक और चीज़ कि ये जो लिगेंड है, ये जो आइसोमर है, ये क्या देगा आपको, सॉल्वेटेड भी देगा और साथ साथ में ये, अ, Ionization Isomerism भी देगा। आयनाइजेशन कैसे, कि अगर आप सिर्फ क्लोरीन को बाहर निकालें और ब्रोमीन को अंदर किए तो वहां पर Ionization Isomerism दे देगा, है ना। और इसको बाहर किए और इसको अंदर किए तो यहाँ पर क्या दे देगा, सॉल्वेट आइसोमेरिज्म दे देगा, है ना। तो इस तरह से आप इसको कह सकते हैं कि ये कभी कभी पूछ सकता है ना, इनमें से कौन है जो सॉल्वेट आइसोमेरिज्म भी देगा और Ionization Isomerism भी देगा। तो आपको देखना पड़ेगा कि बाहर में अगर, बाहर में तो एनाइन होगा ही और अंदर में एनाइन है कि नहीं, अगर है तो एनाइन एनाइन एक्सचेंज होगा तो आपका, Ionization Isomerism हो गया। और अगर ये बाहर निकल रहा है, अ, सॉल्वेट, अगर बाहर निकल रहा है एक्वा और आयन अंदर आ रहा है तो वहां पर हमारा हो जाएगा सॉल्वेट आइसोमेरिज्म। तो दोनों तरह का आइसोमेरिज्म ये दे रहा है, ठीक है। ये एक हो गया। फिर आपका आ जाते हैं हम लोग, अ, और भी एग्जाम्पल्स में, है ना।
पिरिडीन है ना, टू सी एल टू और फिर एक्वा टू और फिर ये क्लोरीन है ना, और इसके साथ जो है ये आपका बन जाएगा कोबाल्ट, ये पिरिडीन टू है ना, सी एल टू, ठीक है, तो सी एल टू और फिर यहाँ पर एच टू ओ एक रहेगा, और आप जो है यहाँ पर क्या कर सकते हैं, सी एल को अंदर कर दीजिए और बाहर में एच टू ओ को कर दीजिए, ठीक है, बाहर में एच टू ओ को कर दिए, है ना। अब आप कहेंगे कि दो मॉलिक्यूल यहाँ पर दो एच टू ओ है तो एक और आइसोमर बनाएंगे, यहाँ पर नहीं बनेगा क्योंकि बाहर क्या है, देखिए एच टू ओ है, ठीक है। जब बाहर एच टू ओ है तो आपका एक्सचेंज कहाँ, ये वाटर को निकालेंगे तो अंदर क्या आएगा, अंदर फिर उस वाटर को लेकर आएंगे तो वो सॉल्वेट आइसोमर नहीं हुआ है ना। सॉल्वेट आइसोमर होने के लिए एक सॉल्वेट को बाहर निकलना है और आयन को अंदर आना है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप जो है एक सॉल्वेट को बाहर निकाल रहे हैं दूसरे सॉल्वेट को अंदर ले रहे हैं तो वो आपका सॉल्वेट isomerism नहीं हुआ। तो ये सब चीज़ भी ध्यान में रखेंगे कि इस तरह के एग्जाम्पल में आप देखेंगे यहाँ दो लिखा हुआ है, जैसे प्रीवियस एग्जाम्पल में आपका जो वाटर बहुत सारा दिया हुआ था तो हमने एक एक करके वाटर निकाला और क्लोरीन को इन किया और उतने सारे नंबर ऑफ आइसोमर बताया है ना। तो वैसा यहाँ नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी आप देख रहे हैं यहाँ टू है तो दो मतलब आप नहीं उसको बढ़ाएंगे क्योंकि ये टू है लेकिन बाहर में एक ही क्लोरीन है ना, तो ये इस पर डिपेंड कर गया अभी है ना कि ये कितने हैं उस हिसाब से ये बनेगा, ठीक है। अभी नेक्स्ट नेक्स्ट जो है हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट ये है हो गया आपका कोबाल्ट और फिर ये अमोनिया, ठीक है, थ्री टाइम्स, देन क्लोरो और फिर यहाँ पर हो गया वाटर टू टाइम्स और फिर हो गया ये बी आर टू, ठीक है। ये एक्सचेंज करेगा तो क्या बनेगा आपका, ये कोबाल्ट हो गया, ये नहीं निकलेगा, एन एच थ्री नहीं निकलेगा, ठीक है। आ, यहाँ पर देखिए दो है तो दो बार ये निकल सकता है, तो यहाँ आप कह सकते हैं ना। और ये सब आप देखिए ये सब Ionization Isomerism भी देगा, है ना, ये सब जो है Ionization Isomerism भी देगा और सॉल्वेट isomerism भी देगा क्योंकि आयन भी है हमारे पास, है ना, क्लोरीन। यहाँ पर कर दीजिए एक बार वाटर एक बार और एक ब्रोमीन को अंदर कर दीजिए और दूसरा ब्रोमीन हमारा बाहर है और साथ में एच टू ओ है ना, दूसरा ब्रोमीन बाहर है और साथ में एच टू ओ। ये एक बार और हो जाएगा, कैसे, आप यहाँ पर ऐसे कीजिए, है ना, एन एच थ्री, ठीक है, थ्री टाइम्स सी एल यहाँ पर है और ये वाटर को भी बाहर निकाल दीजिए तो दोनों ब्रोमीन अंदर आ जाएगा। एक्चुअली इसको यहाँ से नहीं दिखाना चाहिए, यहाँ से दिखाना चाहिए इस तरह से, क्योंकि यहाँ से अब दूसरा वाटर निकाल रहे हैं हम बाहर, दूसरा वाटर निकाल रहे हैं बाहर तो दोनों मतलब दूसरा ब्रोमीन अंदर आ गया। अब बाहर में क्या हो जाएगा, ये टू एच टू ओ, तो ये देगा आपका, क्योंकि दो ब्रोमीन बाहर है तो ये एक्सचेंज होगा। तो सॉल्वेट isomerism में इस तरह से करेंगे आप। नेक्स्ट जो है आपका एक और है, है ना, cobalt C L E N two H two O, okay, ये सी एल टू यहाँ दिया हुआ है, तो इसका आप कितना हो सकता है, देखिए सिर्फ एक वाटर है तो एक ही होगा, भले सी एल टू दो है उससे क्या मतलब है, एक बार वाटर बाहर निकल गया तो वो नहीं, आप दूसरा वाटर कहाँ से निकालेंगे, नहीं निकाल सकते ना दूसरा वाटर। तो ये हो गया कोबाल्ट सी एल और फिर आपका जो है पी एन टू, दूसरा क्लोरीन को अंदर कर दीजिए, उससे अच्छा यहाँ सी एल टू लिख दीजिए और यहाँ पर जो है आप कर दीजिए सी एल और एच टू ओ, है ना। तो ये सब हो गया आपका सॉल्वेट आइसोमर्स। अब जैसा कि मैंने कहा था कि सॉल्वेट आइसोमर में एक नया चीज़ हम आपको देंगे, हो सकता है आप सुने होंगे उसको, आ, लेकिन ज़्यादातर मुझे नहीं लगता है कि कोई एग्जाम्पल एग्जाम में उसको पूछा गया है, तो हो सकता है अपकमिंग एग्जाम के लिए वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। उसको हम जैसे ही नाम लिखेंगे, हो सकता है किसी किसी जो लोग सुने हैं उनको तो अच्छा लगेगा और जो नहीं सुने हैं वो कहेंगे ये कहाँ से आ गया, कुछ भी सर बना के दे देते हैं। हम कुछ भी बना के नहीं दे देते हैं ना, आप मेरे पास सब चीज़ का रेफरेंस है, है ना, कोई टेक्स्ट बुक से ही हम रेफरेंस लेकर के आते हैं, करेक्ट। अमोनिएट, ये है आपका अमोनिएट, है ना, अमोनिएट आइसोमेरिज्म, है ना। अब आप समझ गए होंगे कि हम क्या बोलना चाह रहे हैं। यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे सॉल्वेट में क्या हो रहा था, नेगेटिव जो लिगेंड है हमारा उसके साथ एक्सचेंज कर रहे थे हम वाटर को, है ना। यहाँ पर क्या करेंगे, नेगेटिव के साथ एक्सचेंज करेंगे अमोनिया को, है ना। तो अमोनिया को जब एक्सचेंज करेंगे तो यहाँ पर इस तरह का एग्जाम्पल आएगा। एग्जाम्पल से देख लीजिए, प्लेटिनम है, एन एच थ्री सिक्स टाइम्स है और सी एल फोर। तो यहाँ पर आप समझ गए कि कितना तरह का होगा यहाँ पर। तो एक एक करके सब फिर बाहर निकलेगा और आप वो बाहर निकाल सकते हैं। हम एक बना देते हैं, ये एन एच थ्री फाइव टाइम्स सब आप बना लीजिएगा, है ना। एक क्लोरीन को अंदर किए और तीन क्लोरीन मेरा बाहर में है और साथ में एक अमोनिया बाहर निकल गया। इसी तरह से आप जो है इसको और एक बार नीचे लेके जा सकते हैं, इस तरह से आप बढ़ते जा सकते हैं, है ना। एन एच थ्री इसको फोर टाइम्स कर दिए, सी एल टू कर दिए, यहाँ पर सी एल कर दिए, एन एच थ्री, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ सी एल टू हो गया, यहाँ सी एल टू होगा। फिर आप कर दीजिए इसको ऐसे ही प्लेटिनम, है ना। जि, जितना प्रैक्टिस कीजिएगा उतना आपके लिए अच्छा है। यहाँ पर हो जाएगा थ्री टाइम्स, ये हो जाएगा सी एल थ्री और यहाँ पर सी एल और एन एच थ्री। फिर से ये बनाएगा अपना आइसोमर, तो टोटल नंबर ऑफ आइसोमर आप गिन सकते हैं कितना बनेगा, एन एच थ्री और यहाँ पर हो जाएगा आपका टू और आ जाएगा सी एल फोर और बाहर में, सॉरी यहाँ पर एन एच थ्री है तो यहाँ पर हो जाएगा आपका टू एन एच थ्री, यहाँ पर हो जाएगा आपका थ्री एन एच थ्री, यहाँ पर हो जाएगा फोर एन एच थ्री। अब इसके आगे क्या ये बढ़ेगा? नहीं बढ़ सकता, क्योंकि और कोई हमारे पास बाहर में नेगेटिव लिगेंड नहीं है जो कि अंदर आएगा और इस अमोनिया को बाहर निकालेगा। तो ये अमोनिएट आइसोमेरिज्म में आता है ना, तो एक दो तीन चार पाँच, है ना, तो पाँच बना रहा है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा कि जितने नंबर ऑफ आयन बाहर में रहेंगे उससे एक ज़्यादा जोड़ करके आप नंबर ऑफ आइसोमर निकालें, है ना। जितने नंबर ऑफ आयन यहाँ पर ज़्यादा रहेगा, ये आयन जितना रहेगा प्लस वन कर दीजिए, उतना नंबर ऑफ आपका आइसोमर दिखाएगा, टोटल आइसोमर उसमें, है ना।
अमोनिएट आइसोमर या सॉल्वेट आइसोमर में भी वैसे ही निकाल सकते हैं, ठीक है। सिर्फ सॉल्वेट और अमोनिएट के लिए ये फॉर्मूला है ना, बाकी आयनाइजेशन आइसोमर के लिए नहीं है वो। आयनाइजेशन आइसोमर के लिए आपको देखना पड़ेगा कितने तरह का आयंस है, ठीक है। और वैसे भी फॉर्मूला की जरूरत ही नहीं है। ये हो गया आपका। अभी नेक्स्ट हम लोग देखेंगे Linkage Isomerism, ठीक है, इसको लिख लीजिए। ओके, सो Linkage Isomerism कहाँ देखेंगे हम लोग, चलिए देखते हैं Linkage isomerism. Okay, so next हम लोग देखेंगे Linkage isomerism. ओके, नेक्स्ट हम लोगों का Linkage Isomerism. Linkage Isomerism का सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि उस मॉलिक्यूल में, उस जो कॉम्प्लेक्स है, उस कॉम्प्लेक्स में आपका एक एम्बिडेंटेड, एम्बिडेंटेड लिगैंड होना मस्ट है, है ना। एम्बिडेंटेड लिगैंड होना मस्ट है, क्योंकि अगर एम्बिडेंटेड लिगैंड नहीं रहेगा तो वो मतलब इसमें होता है कि जो लिगैंड मॉलिक्यूल है उसमें ऐसा कोई पर्टिकुलर दो एटम होता है जो एक समय में आ, मतलब डो, कोई एक ही डोनेट करेगा, लेकिन वहां पर क्या हो सकता है कि वो सपोज कि नाइट्रो है, एक बार नाइट्रोजन से डोनेट कर रहा है, एक बार ऑक्सीजन से डोनेट कर रहा है ना। सपोज कि आपके पास साइनो है, एक बार कार्बन से डोनेट कर रहा है, एक बार नाइट्रोजन से डोनेट कर रहा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ है। सपोज आपके पास नाइट्रो है तो नाइट्रो में क्या होगा, एक बार ये एन डोनेट करेगा तो NO2 लिखाएगा, एक बार आपका ऑक्सीजन डोनेट करेगा तो NO लिखाएगा। फिर सपोज साइनो है तो इसमें क्या होगा आपका, एक बार अगर कार्बन डोनेट कर रहा है, ये मेटल का लिंकेज है, ये मेटल से लिंकेज है, मेटल से कार्बन लिंक्ड है। दूसरा क्या हो जाएगा, मेटल से नाइट्रोजन लिंक हो जाएगा, आइसोसाइनेट, ओके, आइसो आइसोसाइनाइड, ठीक है। उसके बाद फिर आपके पास जैसे SCN है तो SCN में भी दो तरह का हो जाएगा, मेटल से एक बार हो सकता है इस तरह से कनेक्शन हो सल्फर के साथ, एक बार मेटल से हो सकता है आपका नाइट्रोजन से कनेक्टेड हो, है ना। तो ये ये इस तरह से ये सब बाइडेंटेड लिगैंड है। तो ये Linkage Isomerism बनाता है, मतलब मॉलिक्यूलर फार्मूला तो ऑब्वियसली सेम रहेगा, नाइट्रो रहे या नाइट्रीटो रहे, है ना, साइनो रहे या आइसोसाइनाइड रहे, थायोसाइनेट रहे या फिर आइसोथायोसाइनेट रहे, सम सेम एलिमेंट्स मौजूद है तो मॉलिक्यूलर फार्मूला सबका सेम होगा, बस कनेक्शन कनेक्ट जो हो रहा है मेटल के साथ वो अलग हो जाएगा। तो डिफरेंट डिफरेंट एग्जांपल्स को देख लेते हैं हम लोग। जैसे पहला है cobalt NH3 five times O N O, अगर ऐसे लिखा हुआ है तो समझ जाइए किसके साथ जुड़ा हुआ है, इस ऑक्सीजन के साथ ये जुड़ा हुआ है कोबाल्ट, है ना। और Cl2 कहाँ, यहाँ बाहर में है, और ये इसका जो है आइसोमर बनेगा, हम ये मिटा देते हैं, है ना। तो इसका जो आइसोमर बनेगा वो क्या बनेगा आपका, देखिए सेम मॉलिक्यूल रहेगा, कोई चेंजेस इसमें नहीं रहेगा, बस कनेक्टिविटी जो कनेक्शन है उसका मेटल के साथ कनेक्ट वो जुड़ जाएगा, NO2 है ना, और फिर ये Cl2, ठीक है, ये हो गया। तो इसमें देखिए एक का कलर लिख देता हूं रेड, और ये येलोइश ब्राउन होता है, है ना।
येलोइश ब्राउन, ठीक है। फिर और भी एग्जांपल्स हैं, लिख लेते हैं हम सारा एग्जांपल। एम एन, फिर यहाँ पर हो गया कार्बोनिल 5, ठीक है, एस सी एन, ठीक है, ये आपका रहेगा मैंगनीज कार्बोनिल 5 और ये रहेगा एन सी एस। ये हो गया Linkage Isomerism. फिर और क्या रहेगा आपका, cobalt N H three five S C N, ये हो जाएगा cobalt N H three five N C S, correct. फिर क्या रहेगा आपका, कोबाल्ट ई एन टू, है ना, इथिलीन डायमीन 2, और आपका रहेगा नाइट्रो, ठीक है, 2 टाइम्स, और यहाँ बाहर में क्लोरो रहेगा, क्लोराइड रहेगा। अब यहाँ पर क्या होगा आपका, ये देखिए C O N H three five, और यहाँ हो सकता है ओ एन ओ ट्वाइस, और बाहर में क्लोराइड। यहाँ और क्या हो सकता है, यहाँ और क्या हो सकता है, यहाँ एक और हो सकता है कि आप जो है इसको इस तरह बना सकते हैं, कोबाल्ट ई एन टू, और यहाँ पर कर सकते हैं एन ओ टू, और कर सकते हैं ओ एन ओ, है ना, ये भी कर सकते हैं। तो आपको डिफरेंट डिफरेंट पॉसिबिलिटीज निकालना होगा। देखिए यहाँ पर आपका लिंकेज आइसोमर के साथ साथ आयनाइजेशन आइसोमर भी हो सकता है। कैसे, यहाँ से करता हूं मैं, ये, ये लिंकेज आइसोमर हो गया, जो 1 2 3 ये लिंकेज हो गया। अब इसमें आयनाइजेशन आइसोमर भी हो सकता है। कैसे, तो देखिए इसको कीजिए ऐसे, इसको कीजिए कोबाल्ट, और फिर यहाँ कीजिए ई एन टू, और यहाँ पर कीजिए एन ओ टू, और अंदर कर दीजिए क्लोरीन को, और यहाँ पर आपका आ, बाहर निकल जाएगा एक नाइट्रो और सी एल बाहर में है। ये कर सकते हैं, या फिर एक काम कर सकते हैं, दोनों ही क्लोराइड को अंदर कर दीजिए और दोनों ही नाइट्रो को बाहर कर दीजिए, वो भी कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर ये आयोनाइजेशन हो गया और ये एक तीनों जो है लिंकेज हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप दिखा सकते हैं, ठीक है, करेक्ट। आ, उसके बाद फिर हम लोग कोऑर्डिनेशन आइसोमर देखेंगे। आ, हाँ, उसके बाद कोऑर्डिनेशन आइसोमर देखेंगे। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म क्या होता है। कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म, उसी में एक और आइसोमेरिज्म जुड़ जाएगा। और मेरा जो क्वेश्चन मैंने शुरुआत में पूछा था, पता नहीं आपको याद है कि नहीं, एक बार और रिमाइंड करा देता हूं कि जितने तरह के आइसोमर है उसमें से ट्रू आइसोमर कौन नहीं है, है ना। जितने तरह के आइसोमर लिखा हुआ था उसमें से ट्रू आइसोमर मेरा कौन नहीं है, वो बताना है आपको, है ना, ठीक है। तो कोऑर्डिनेशन आइसोमर, coordination isomerism, तो Coordination Isomerism क्या है, यहाँ पर आपका जनरली क्या होता है, ये बाई मेटेलिक कॉम्प्लेक्स रहता है, है ना, बाई मेटेलिक कॉम्प्लेक्स रहता है, ठीक है। Bimetallic complex in the sense जहां पर एनाइन कॉम्प्लेक्स और कैटाइन कॉम्प्लेक्स दोनों मौजूद रहता है ना। कैसे, तो anion complex okay and cation complex दोनों मौजूद रहता है। इसको ऐसे कर लीजिएगा, कैटाइन कॉम्प्लेक्स इधर आएगा, एनाइन कॉम्प्लेक्स उधर जाएगा, क्योंकि हम लोग हमेशा लिखते हैं कैटाइन को पहले एनाइन को बाद में, है ना। तो कैटाइन कॉम्प्लेक्स और एनाइन कॉम्प्लेक्स आपका रहेगा, ठीक है। और इसमें जो है, जो आपका ये लिगेंड रहेगा ये चला जाएगा इसके पास, और इसका जो लिगेंड है ये चला आएगा इसके पास। तो इस तरह का चीजें होते हैं, एक्सचेंज होता है। तो यहाँ पर हम लोग Coordination Isomerism कहते हैं। या सिंपल लिगेंड को यहीं पे रहने दीजिए, ये जो मेटल है ये उठ के यहाँ आएगा और ये वाला जो मेटल है ये उठ करके यहाँ चला जाएगा, लिगेंड वहीं का वहीं रह जाएगा, है ना। तो इसको Coordination Isomerism कहते हैं। चलिए एग्जाम्पल के साथ देखते हैं तो ज़्यादा आसानी होगा हमें, है ना। तो कॉपर एन एच थ्री कितना, फोर टाइम्स, और साथ में आपका यहाँ पर है प्लेटिनम और सी एल फोर, है ना। अब यहाँ एक्सचेंज कैसे होगा, चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर होगा क्या, प्लेटिनम को उठा करके उधर लेके चले जाइए, जो लिगेंड है उसको वैसे ही रहने दीजिए, है ना, ये, और दूसरा हो गया आपका ये और सी एल फोर, ये दोनों आपस में क्या है, Coordination Isomerism है ना। नेक्स्ट और भी एग्जाम्पल है, सब एग्जाम्पल को लिख देते हैं एक जगह। एन एच थ्री है ना सिक्स, जितना मजा यहाँ आ रहा है उससे ज़्यादा मजा आपको जब हम लोग स्टीरियोकेमिस्ट्री करेंगे, मतलब स्टीरियोकेमिस्ट्री वाला जो आइसोमर है उसको करेंगे, है ना, स्टीरियो आइसोमर्स जब डील करेंगे, geometrical isomer and optical isomer, वहां पर आपको और ज़्यादा मजा आएगा, है ना, क्योंकि वो एकदम हॉट टॉपिक्स है आपका GATE का और CSIR का, करेक्ट। सी एन सिक्स, इसको आप कीजिए क्रोमियम, क्रोमियम नहीं रहेगा यहाँ, कोबाल्ट आ जाएगा उठ करके, तो एन एच थ्री सिक्स, और यहाँ चला जाएगा उठ करके क्रोमियम, और वो भी सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल ले लेते हैं हम लोग, कोबाल्ट ई एन थ्री, यहाँ ले लेते हैं chromium C two O four, oxalato है, ये ऑक्सिलेटो है थ्री, इसको एक्सचेंज करेंगे हम लोग, तो यहाँ पर क्रोमियम को लेकर के आइए ई एन थ्री, और यहाँ पर लेके चले जाइए आप कोबाल्ट को, और यहाँ पर क्या है oxalato C two O four three, है ना। और भी एग्जाम्पल है, ये N H three six times, okay, और यहाँ पर हो गया आपका कोबाल्ट NO2 six times, है ना। यहाँ हो क्या रहा है देखिए, ये जब एक्सचेंज होगा तो आधा मतलब पूरा ओवरऑल नहीं होगा क्योंकि मेटल दोनों का सेम है, तो यहाँ इस तरह से होगा। कोबाल्ट, आप चार को यहाँ रख लीजिए, दो किसी और को बुला लीजिए या पाँच को रख लीजिए, तो एन एच थ्री फाइव टाइम्स लीजिए, एक नाइट्रो को उठा के लेके आइए, हो गया ये कंप्लीट। दूसरा ले लीजिए कोबाल्ट, यहाँ पर क्या है नाइट्रो आपका फाइव टाइम्स है, एक अमोनिया को लेकर के आ गए, तो ये हो गया है ना कोऑर्डिनेशन। बस कोऑर्डिनेशन में जो लिगैंड सिर्फ चेंज हो रहा है आपस में, है ना, मतलब दो कॉम्प्लेक्स के बीच में, कैटायनिक और एनायनिक कॉम्प्लेक्स के बीच में, ठीक है। तो ये हो गया। और भी है, लिख लीजिए, सारे एग्जाम्पल को लिस्ट कर लीजिए, आपके कॉपी में रहेगा, देखेंगे एक बार तो आपको एग्जाम में लगेगा कि हाँ हम ये सब देख चुके हैं। ये हो गया। और फिर प्लेटिनम सी एल सिक्स, ये जो है आपका ऐसे रहेगा, platinum N H three four C L two, है ना। ये टेट, ये टेट्राहेड्रल था, इसको ऑक्टाहेड्रल बना दिए, और ये जो है इसको आप जो है वापस से फोर कोऑर्डिनेट मतलब कर दिए, इसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या हो गया, फोर हो गया, है ना। तो इस तरह से ये सब एग्जाम्पल है। एक और एग्जाम्पल है, लिख लीजिए, क्यों उसको छोड़ दें, है ना। Chromium N H three six times और फिर chromium S C N six times, है ना। ये क्या हो जाएगा आपका, chromium N H three four times और S C N two times. उसी तरह से इधर भी कर दीजिए आप, chromium S C N four times और N H three two times, है ना। तो इस तरह से जो है आप इसको आ, कर सकते हैं, ठीक है। एक स्पेशल टाइप का है Coordination Isomerism में, जैसा मैंने बोला था कि कोऑर्डिनेशन में एक और पार्ट है जिसको कोऑर्डिनेशन पोजीशन आइसोमेरिज्म बोलते हैं ना, कोऑर्डिनेशन पोजीशन आइसोमेरिज्म, ठीक है। ये तो Coordination Isomerism हो गया। एक है जो कोऑर्डिनेशन पोजीशन आइसोमेरिज्म है, उसको देखते हैं, है ना, कोऑर्डिनेशन पोजीशन आइसोमेरिज्म। तो ये एन एच थ्री है ना, फोर टाइम्स कोबाल्ट और दो हाइड्रोक्सो लगा हुआ रहेगा, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, फिर से एक कोबाल्ट यहाँ लगा हुआ रहेगा, और यहाँ पर क्या लगा हुआ रहेगा आपका एन एच थ्री टू टाइम्स और दो सी एल टू। तो ये जो क्लोरीन है वो इस कोबाल्ट पे है, इस कोबाल्ट पे कोई क्लोरीन नहीं है, और ये जो है क्लोराइड कीजिए यहाँ पर, यहाँ टू प्लस दे दीजिए, जो करना है। ये आपका पॉलीमर बनेगा, मतलब आइसोमर बनेगा कैसे, तो पोजीशन कोऑर्डिनेशन पोजीशन आइसोमर है ना, ये कोऑर्डिनेशन आइसोमर नहीं है क्योंकि दूसरा कॉम्प्लेक्स नहीं है, उसी पार्टिकुलर में दो मेटल है, ठीक है, और उसमें जो है पोजीशन चेंज कर रहा है वो। तो यहां पर हम लोग कर सकते हैं C L N H three three times, है ना। एक अमोनिया को यहाँ से बाहर निकाल दिया और एक क्लोरीन को इधर खींच लिया हमने, है ना। ये कोबाल्ट हो गया, हाइड्रोक्सो ऊपर, हाइड्रोक्सो नीचे, ये कोबाल्ट डाल दिया हमने। यहाँ पर भी हमने क्या कर दिया, अब देखिए यहाँ दो अमोनिया था, एक और आ गया तो तीन हो गया, है ना। यहाँ से जो चार था एक उधर शिफ्ट कर दिया और एक क्लोरीन को उधर शिफ्ट कर दिया, तो Cl यहाँ पर हो गया एक, ठीक है, और ये हो गया आपका क्लोराइड। तो ये वाला जो बना, ये जो पोजीशन अपना चेंज किया यहाँ से यहाँ, और ये जो पोजीशन अपना चेंज किया यहाँ से यहाँ, within the same molecule, same complex, okay. ये तो अगर Cl2 यहाँ है इसका मतलब ये कैटायनिक कॉम्प्लेक्स है ना, यहाँ कैटायनिक और एनायनिक कॉम्प्लेक्स नहीं है, यहाँ सिर्फ कैटायनिक कॉम्प्लेक्स है। तो कैटायनिक कॉम्प्लेक्स के अंदर में ही जब पोजीशन चेंज कर रहा है लिगैंड, तो उसको हम लोग कहेंगे कोऑर्डिनेशन पोजीशन आइसोमेरिज्म, है ना। तो ये दोनों आइसोमर हो गया, लेकिन इस क्या है, ये कोऑर्डिनेशन पोजीशन आइसोमर है ना, क्योंकि एक क्लोरीन एक क्लोरीन है, अमोनिया और अमोनिया बैलेंस्ड है, यहाँ बैलेंस्ड नहीं है, ठीक है। तो इस तरह का आइसोमर को हम लोग कोऑर्डिनेशन पोजीशन आइसोमर कहते हैं। अब देखिए Ligand Isomerism देख लेते हैं। Ligand Isomerism क्या है। Ligand Isomerism में उतना ज़्यादा एग्जाम्पल नहीं है, बहुत सारे बुक्स में आपको मिलेंगे भी नहीं Ligand Isomerism, लेकिन लिगैंड में जो चेंजेस हो जाता है उसके कारण ये आइसोमेरिज्म होता है ना। तो जो Ligand Isomerism आप देख रहे हैं ये क्या है, आइसोमेरिज्म में सबसे नेग्लेक्टेड पार्ट है ना, कोई इस पे ध्यान ही नहीं देते हैं ना, इसलिए ज़्यादा बुक इसको लाइक नहीं करते हैं, इसके बारे में कुछ लिखते ही नहीं है। तो Ligand Isomerism में क्या है, हमारा जो लिगैंड है, पार्टिकुलर लिगैंड है, सपोज एक लिगैंड है हमारे पास N H two, C H two, C H two, C H two, N H three होगा, एन एच टू नहीं होगा, एन एच थ्री होगा, सॉरी एन एच टू होगा, ठीक है। तो यहां पर क्या हो रहा है हमारा वन थ्री डाई एमीन, ओके, और ये क्या हो जाएगा प्रोपेन, तो ऐसे लिख सकते हैं इसको प्रोपेन वन थ्री डाइमीन या वन थ्री प्रोपेन डाई एमीन, यहां पर एक ही एम लगेगा लिगैंड पे, है ना। तो वन थ्री प्रोपेन डाइएमीन हो गया। दूसरा अगर है हमारे पास तो कैसे होगा, C H three C H, यहाँ पर हो जाएगा एन एच टू और फिर हो जाएगा सी एच टू, यहाँ पर हो जाएगा एन एच टू। ये क्या हो जाएगा आपका वन टू प्रोपेन डाई एमीन। सो यहाँ पर वन थ्री पोजीशन में है, यहाँ पर वन टू पोजीशन में। टी एन भी लिखते हैं शॉर्ट फॉर्म में, क्योंकि लिगैंड में लिखना होगा तो टी एन, जैसे ई एन इथिलीन डायमीन वैसे टी एन, और इसको लिखते हैं पी एन, है ना। पी एन हो गया प्रोपेन, ठीक है, और प्रोपेन एमीन, और टी एन हो गया आपका प्रोपेन जो वन थ्री है ना, वन थ्री है, तो इसको हम लोग ऐसे भी कह सकते हैं कि एक दो तीन, तीन मिथिलीन है ना। तो अब जैसे उन्होंने दिया है आईयूपीएसी के अकॉर्डिंग उन्होंने नाम लिखा है, तो तीन मिथिलीन है, तो इसको और एक नाम इसको हम लोग कह सकते हैं ट्राई मिथिलीन एमीन है ना, ट्राईमिथिलिन एमीन, इसलिए टी एन है, है ना, ट्राईमिथिलिन एमीन, ताकि आपको कॉम्प्लेक्स में नाम लिखने में वो आसानी हो, है ना। लेकिन अगर आप देखेंगे मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, कोई चेंजेस नहीं है मॉलिक्यूलर फार्मूला में। जितने हाइड्रोजन यहाँ है उतने ही नंबर ऑफ हाइड्रोजन वहाँ है, जितने नंबर ऑफ कार्बन यहाँ है उतने नंबर ऑफ कार्बन यहाँ है, नाइट्रोजन भी दो है, यहाँ भी दो नाइट्रोजन है, तो मॉलिक्यूलर फार्मूला वाइज सेम है। तो अगर हम अभी एक कॉम्प्लेक्स ले लेते हैं, आपको सपोज ये कोबाल्ट और यहाँ लिख देते हैं पी एन टू और सी एल टू, है ना, ये बाइडेंटेड है, है ना, बाइडेंटेड है ना, एक और दो, ये भी बाइडेंटेड है, एक और दो, है ना, तो दो, तो दो दूना चार और दो छः, ऑक्टाहेड्रल टाइप बनाएगा सी एल। इसका अगर हम कहेंगे आइसोमर कौन सा है तो हम लिख सकते हैं सी ओ और यहाँ लिख सकते हैं टी एन टू टाइम्स और सी एल टू और सी एल। ये दोनों आइसोमर जो हुआ ये आपका लिगेंड आइसोमर हुआ, मतलब ज्यादा कुछ चेंजेस नहीं है, बस जो लिगेंड है वो आइसोमेरिक फॉर्म में है, है ना, लेकिन मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम चेंज नहीं होना चाहिए, है ना। मॉलिक्यूलर फार्मूला अगर आप चेंज कर दिए, सपोज कि अगर आप सोचे कि यहाँ पर वन थ्री है तो प्रोपेन लिया है, यहाँ पर इथेन ले लेते हैं, एक को बात कर देते हैं, तो फिर मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम नहीं होगा ना, फिर वो आपका वो आइसोमर में कंसिडर नहीं किया जाएगा, दो डिफरेंट मॉलिक्यूल में कंसिडर किया जाएगा वो, है ना। तो ट्राई कीजिएगा कि कोई भी चेंज, चेंज ना हो, बैलेंस्ड रहे, और तब जाके अगर चेंजेस है उसके स्ट्रक्चरल पार्ट में, स्पेस में जो पोजीशन है उसमें चेंजेस है, तो हम लोग कहेंगे कि ये आपका, अ, Ligand Isomerism में आ गया, है ना। अब पॉलीमर, पॉलीमराइजेशन Isomerism देखते हैं, है ना। और जो आपको जो मैंने क्वेश्चन पूछा था कि कौन सा इसमें से ट्रू आइसोमर नहीं है, तो आपका जो ये पॉलीमराइजेशन Isomerism है ये आपका ट्रू आइसोमर नहीं है। पॉलीमराइजेशन Isomerism ये आपका ट्रू आइसोमर नहीं है। क्यों? क्योंकि ये मॉलिक्यूलर फार्मूला में डिपेंड नहीं करता है, है ना। इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो वो जरूरत नहीं है, है ना। सेम हम यहाँ लिख देते हैं, सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला जरूरत नहीं है, लेकिन होता क्या यहाँ पे, सेम इंपेरिकल फार्मूला, है ना, इसका इंपेरिकल फार्मूला सेम होता है। और क्या होता है इसमें, इसका जो, अ, बैलेंस रहता है नंबर वो स्टोइकियोमेट्रिकली, स्टोइकियोमेट्रिकली बैलेंस्ड रहता है, बैलेंस्ड रहता है, ठीक है। ये स्टोइकियोमेट्री बैलेंस्ड रहता है, ये सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला नहीं होता, ये ट्रू आइसोमर इसीलिए नहीं है, ठीक है। तो अगर स्टेटमेंट में रहेगा कि ये ट्रू आइसोमर नहीं है तो क्यों नहीं है, इनमें से कौन सा ट्रू आइसोमर नहीं है तो कौन सा है वो दिखाएंगे। तो पॉलीमराइजेशन Isomerism जो है वो आपका ट्रू आइसोमर्स नहीं है, क्योंकि वहां पर जो स्टेटमेंट आपका आइसोमर का आता है मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना चाहिए, वो यहाँ नहीं है। कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं इसका, है ना। स्टोइकियोमेट्री लेकिन वो बैलेंस्ड रहेगा, है ना, ऐसा नहीं कि स्टोइकियोमेट्रिक बैलेंस नहीं रहेगा, वो स्टोइकियोमेट्रिक बैलेंस जरूर रहेगा। पैलेडियम का देख लेते हैं हम लोग, यहाँ पर स्टोइकियोमेट्रिक नंबर हम लिख लेते हैं, स्टोइकियोमेट्रिक नंबर, सीरियल नंबर नहीं है ये, स्टोइकियोमेट्रिक नंबर है ना। तो स्टोइकियोमेट्रिक नंबर वन है ना, तो पैलेडियम N H three two times N O two, ठीक है, और ये टू टाइम्स, ठीक है। ये जब स्टोइकियोमेट्रिक को हम टू करते हैं, बढ़ाते हैं, मतलब मल्टीप्लाई करते हैं टू से, आ, तो यहाँ पर चेंजेस क्या हो जाएगा, पैलेडियम, इसको बड़े ब्रैकेट में रखिए, palladium N H three four times, ठीक है, पैलेडियम, ठीक है, और एन ओ टू फोर टाइम्स, है ना। जब टू से मल्टीप्लाई किए तो ये टू टू फोर हो गया, ये टू टू फोर हो गया, और जो एक पैलेडियम था वो दो हो गया, तो यहाँ दो पैलेडियम आ गया, है ना। तो अब ये दोनों आपस में क्या हो गया, आइसोमर हो गया। कौन सा आइसोमर, तो पॉलीमराइजेशन आइसोमर, है ना। लेकिन देखिए क्या मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, इसका जो मॉलिक्यूलर फार्मूला रहेगा उसका जस्ट डबल फार्मूला यहाँ पर रहेगा, मतलब यहाँ जो जो ये एक है तो यहाँ दो है। लेकिन जब आप इंपेरिकल फार्मूला निकालते हैं, आपको इंपेरिकल फार्मूला निकालने आता है तो वो सिंपलेस्ट रेशियो निकालते हैं ना। यहाँ पैलेडियम एक है, यहाँ पैलेडियम दो है, इसको दो से डिवाइड कर देंगे तो वापस से आपका एक में आ जाएगा, है ना। तो इंपेरिकल फार्मूला हम लोग वैसे निकालते हैं ना, तो इसका मतलब कि इंपेरिकल वाइज से देखेंगे तो ये वापस से यही फॉर्म में आ गया है ना। तो इंपेरिकल फार्मूला सेम है बट मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम नहीं है, इसलिए ये ट्रू आइसोमर नहीं है, लेकिन फिर भी पॉलीमराइजेशन आइसोमर के ये में आता है। जब हम लोग तीन ले लेते हैं, स्टोइकियोमेट्रिक नंबर जब तीन ले लेते हैं तो क्या बन जाता है, ये पैलेडियम एन एच थ्री फोर और फिर palladium N H three N O two three two times. Two times कौन सा, सिर्फ ये वाला पार्ट आपका टू टाइम्स हो रहा है, ये वाला पार्ट नहीं हो रहा है। तो देखिए कितना है, एक और दो, तीन हो गया। तो इसलिए स्टोइकियोमेट्रिक नंबर क्या आया आपका यहाँ पे, तीन आया। तो वापस से तीन से जब डिवाइड करेंगे तो फिर पैलेडियम एक ही हो जाएगा। तो इसका मतलब इंपेरिकल फार्मूला अभी भी सेम है, है ना। तो जब तक इंपेरिकल फार्मूला सेम रहेगा वो पॉलीमराइजेशन Isomerism ही देखेगा। तो जब पॉलीमराइजेशन Isomerism आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम नहीं है तो इसको काट देते हैं। आपको यहाँ पे क्या देखना है, यहाँ पर आपको इंपेरिकल फार्मूला देखना है। इंपेरिकल फार्मूला देखेंगे तो ही आपका यहाँ पर सही हो पाएगा, ठीक है। तो ये पॉलीमराइजेशन Isomerism भी हो गया आपका, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात for my English medium student, see, uh, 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 like whatever I have, uh, taught here, everything is there in my our app in English version also. So please download my app, okay, Gchem Classes app, and enroll for the classes. Okay, if you are enrolling class, you will be get benefited with the test series every week.
We are taking test, so test will be there. Then unit wise question bank you will have. Okay, unit wise unit wise question bank means suppose this coordination chemistry will get over, so the number of questions, okay, like I'll I'll extract it from different textbook and will put it in one folder, okay, in one PDF file. So you will get that PDF file, okay. In app you can just go through with those questions, okay. So maximum examples if you are solving, you will be very much close to your examination, okay. So that question bank, unit wise question bank will be there, okay. And then you have live classes, and that live classes in your own time. If you are, suppose if you are not able to attend the live class, in your own convenience time you can see this live class. It will convert to recorded class, okay. So in recorded section you can see it. If you have doubt, we have separate doubt clearance classes, okay. You can ask uh, uh, anytime, okay. You can just uh, uh, take those doubt, and uh, we have the uh, defined chat, chat section. In that chat section you just put your doubt, I'll solve it, okay. So, and then personal guidance also is there. Suppose if, if you don't know what to do after that, after qualifying IIT JAM, everything we will have, we will just counsel it you, okay. So whatever your personal uh, uh, problem is there, like uh, mental uh, stability and everything, that also counseling we will do it based for your chemistry education, okay. Chemistry education will give you. So these are the things we are providing, and that is also in very minimum amount. Uh, uh, if you see the our amount is like fee is for one year it is two triple nine, okay. But already we have uh, the, like Sunday we have told, last Sunday we have told that our price we have reduced to one nine nine nine. So this much only we are charging, whether you are joining Hindi medium or English medium, okay. आप हिंदी मीडियम में ज्वाइन कर रहे हैं फिर भी आपका एनुअल फी, ये एनुअल फी है एक साल का, मतलब एक बार आपने दे दिया, इसमें सारा चीज़ कवर होके आता है आपको, आप साल भर पढ़ाई कीजिए, है ना। तो इतना कम में आपको कोई नहीं देगा। No one can give you with this price tag, okay, 1999. Go there, enroll now, otherwise again this price may increase to two triple nine, okay. So one thousand, 1000 rupees benefit you will get if you are purchasing now, correct? So go there and purchase it, and uh, uh, be here in YouTube also. आप YouTube में भी रहिए, मेरे क्लासेस को लगातार देखिए, यहाँ भी बहुत सारा एग्जाम्पल्स है। और आज का जो क्लास आपने देखा, जो इतने नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स के साथ मैंने किया, तो आपको ऐप में ऐसे ही क्लासेस मिलेगा जहां ज़्यादा नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स के साथ मैं सॉल्व करूंगा, करेक्ट, ठीक है। क्योंकि यूट्यूब में टाइम लिमिट रहता है, इसलिए हम एग्जाम्पल्स को भर नहीं सकते, लेकिन जैसा मैंने प्रॉमिस किया है आपको सारा कॉन्सेप्ट मैं दूंगा, मैं सारा कॉन्सेप्ट यूट्यूब के क्लासेस में आपको दूंगा, ठीक है। लेकिन एग्जाम्पल्स फिर आपको अपने से करना होगा। वही चीज़ बेनिफिट आपको मिल जाएगा अगर आप ऐप जाते हैं, और फिर आपने कितना पढ़ा वो भी आप अपने आप को टेस्ट कर सकते हैं कि कितना मार्क्स आ रहा है आपको, है ना, हर वीक में पढ़ा, टॉपिक खत्म करने के बाद टेस्ट में अपीयर होइए और देखिए कि कितना मार्क्स आ रहा है। आप अपने आप को इवेल्युएट कर सकते हैं ना, ठीक है, किस यूनिट में कम आया, किस किस क्वेश्चन में ज़्यादा टाइम लगाया, वो भी इवैल्यूएशन देख सकते हैं आप, करेक्ट। तो ये सारी चीज़ फैसिलिटी आपको मिल जाएगी वहाँ पे। और प्लीज़ अगर आपको ये क्लास अच्छा लगा तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, करेक्ट। और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, क्योंकि इतना मिनिमम प्राइस में उन लोगों को भी कहीं नहीं मिलेगा, है ना। तो हेल्प कीजिए, क्योंकि हमें मुझे मालूम है मॉनेटरी बहुत ज़रूरी है, इकोनॉमिक कंडीशन बहुत अच्छी नहीं है बहुत बच्चे की, फिर भी वो पढ़ना चाहते हैं, बस उसी को सपोर्ट करने के लिए हमने इतना कम प्राइस रखा है। अदरवाइज आप देखिए इस कम प्राइस में कोई भी नहीं दे सकता है ना। कितने बड़े बड़े इंस्टीट्यूट है, उनके पास तो नंबर ऑफ स्टूडेंट बहुत ज़्यादा होता है ना, तो वो तो अपना प्राइस को दो सौ रुपया भी कर सकते हैं, लेकिन फिर भी नहीं करते हैं। हमारे पास तो हमने जस्ट इनिशिएटिव लिया है, हमारे पास तो एकदम कम स्टूडेंट है, उसके बावजूद भी जो है हम इसमें लेके आए। और क्लास आपको अगर पसंद आ रहा है आप यूट्यूब में देखिए, है ना, तभी आप ज्वाइन करेंगे, अदरवाइज तो ज्वाइन नहीं करेंगे ना। ये तो सबका मेंटेलिटी है, करेक्ट। सो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, है ना, बेल आइकन को भी दबा लीजिए। So thank you very much, thank you for watching.